Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप दिव्यांग पेंशन लेते हैं, दिव्यांग पेंशन धारक हैं या आप विकलांग पेंशन धारक हैं, तो आपके लिए एक महत्वपूर्ण खबर है, क्योंकि अब आपको बिना इस डॉक्यूमेंट के पेंशन का भुगतान नहीं होगा। तीन तीन हज़ार रुपये महीना की जो पेंशन आपको, सॉरी, तीन हज़ार रुपये की जो पेंशन आपको दी दी जाती है, एक हज़ार रुपये महीना के हिसाब से, वह आपकी पेंशन रोक दी जाएगी। और कौन सा डॉक्यूमेंट है जिसके बिना आपकी पेंशन रोक दी जाएगी? अगर आपको भी अभी तक तीसरी किस्त का पेंशन नहीं मिला है और वह पेंशन आपका क्यों रुका हुआ है, वह भी हम बताएंगे। और क्या डॉक्यूमेंट आपको जमा करना है जिससे कि आपकी पेंशन आपके खाते में तुरंत आ जाए। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। देखिए, हम दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग उत्तर प्रदेश की जो पेंशन वेबसाइट है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं और यहाँ पर आप देखिएगा कुल लाभार्थी जिनकी पेंशन जारी करी गई है वित्तीय वर्ष 2023-24 में, यहाँ पर आप देख सकते हैं थर्ड क्वार्टर की पेंशन यहाँ पर रिलीज कर दी गई है। और यहाँ पर आप अपना ज़िला देख सकते हैं, ये पूरे पिछहत्तर ज़िले यहाँ पर दिए हुए हैं, यानी कि उत्तर प्रदेश के जो पूरे पिछहत्तर ज़िले हैं उनमें पेंशन जारी कर दी गई है। लेकिन कुछ साथी ऐसे हैं जिनके खाते में अभी तक पेंशन का पैसा नहीं आया है, ये जो तीसरे क्वार्टर की पेंशन भेजी गई है और वह काफ़ी परेशान है। तो चलिए बताते हैं कि क्या डॉक्यूमेंट आपको जमा करना है। आपको अपना यूडीआईडी कार्ड ज़रूर बनवाना है, ज़रूर जमा करना है। अगर आपका यूडीआईडी कार्ड नहीं बना हुआ है तो आपको पेंशन नहीं मिलेगी। और अगर आपका यूडीआईडी कार्ड नहीं बना है तो आप उसे कहाँ से बनवा सकते हैं? तो इसके लिए आपको अपने ज़िले के दिव्यांग सशक्तिकरण विभाग में जाना होगा और वहाँ जा कर के आपको अपना यूडीआईडी कार्ड बनवाना होगा, जिसमें आपका विकलांग प्रमाण पत्र, रंगीन फ़ोटो, आपका मोबाइल नंबर और आपका बैंक खाता नंबर, ये डॉक्यूमेंट आपके लगेंगे। और जैसे ही आपका यूडीआईडी कार्ड बनेगा उसके माध्यम से ही आपकी जो पेंशन रुकी हुई है वह आपके खाते में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। तो अगर अभी तक आपका यूडीआईडी कार्ड नहीं बना है तो आप अपना यूडीआईडी कार्ड ज़रूर बनवा लें, क्योंकि बिना यूडीआईडी कार्ड के आपको पेंशन का पैसा नहीं मिलेगा जो आपका पेंशन रुका हुआ है। और हाँ, अगर आपने अभी तक अपनी पेंशन का केवाईसी नहीं करवाया है तो आप केवाईसी भी ज़रूर करवा लीजिएगा, क्योंकि केवाईसी की जो प्रक्रिया है वह पोर्टल पर भी जारी हो चुकी है और आप सीएससी के माध्यम से, यानी कि जो कॉमन सर्विस सेंटर होते हैं, वहाँ से भी आप अपनी पेंशन का केवाईसी आराम से करवा सकते हैं। तो यही थी महत्वपूर्ण जानकारी कि क्यों पेंशन आपका रुका हुआ है और क्या करने पर आपको, कौन सा डॉक्यूमेंट जमा करने पर आपको आपका पेंशन आपके खाते में मिलेगा। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी करिएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। तो हम आपसे फिर कहना चाहेंगे कि आप अपना यूडीआईडी कार्ड ज़रूर बनवा लें, जिन लोगों का यूडीआईडी कार्ड नहीं बना हुआ है।